Hi, this is Ajay Anand and welcome to Hindi classes from excelup.com. इस वीडियो में आप हरिवंश राय बच्चन द्वारा लिखी कविता अग्निपथ के अर्थ को समझेंगे। यह कविता क्लास नाइन्थ की हिंदी की किताब स्पर्श से ली गई है। अग्निपथ एक बहुत ही मशहूर कविता है और आप में से बहुतों ने इस कविता को टेलीविज़न पर सुना होगा। हरिवंश राय बच्चन के जो बेटे हैं अमिताभ बच्चन, उनका टेलीविज़न पर एक रियलिटी शो आता है कौन बनेगा करोड़पति, और उस प्रोग्राम के कई एपिसोड में कई कंटेस्टेंट ने इस कविता का पूरा पाठ किया है, तो इसलिए ज़्यादातर लोग इसके बारे में जानते हैं। तो कविता ऐसे होती है: वृक्ष हों भले खड़े, हो घने हो बड़े, एक पत्र छां भी मांग मत, मांग मत, मांग मत, अग्निपथ अग्निपथ अग्निपथ। अग्निपथ का मतलब है आग से भरा रास्ता, यानी मुश्किलों से भरा रास्ता या कठिन रास्ता। जीवन में उतार और चढ़ाव के अलग-अलग दौर आते रहते हैं। कभी <clears throat> जिंदगी खुशी-खुशी चलती रहती है और कई बारी ऐसा होता है कि इंसान को बहुत सी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। तो जब ऐसी मुश्किलें आती हैं, उस समय जो जीवन की राह हो जाती है उसी को कवि ने अग्निपथ का नाम दिया। तो कवि का कहना है, वृक्ष हो भले खड़े, हो घने हो बड़े, एक पत्र छां भी मांग मत। पत्र मतलब पत्ता, छां मतलब छाया। अब यहाँ पर वृक्ष से मतलब दरअसल पेड़ से नहीं है, है कि जब आपके सामने कठिनाइयों का दौर आता है तो हो सकता है कि कई इंसान खड़े मिले जिनसे आपको मदद मिल सकती है। घने वृक्ष हों, बड़े वृक्ष हों, मतलब ऐसे भी पेड़ हों, यानी ऐसे भी इंसान हो कि जो बहुत ज़्यादा मदद कर सकते हैं, या एक छोटा पत्ता हो जो छोटी सी मदद कर सकता है, लेकिन किसी से भी आप आ, मदद मत मांगिए।
और कोशिश करिए कि आप अपने दम पर उस रास्ते को तय करें। <coughs> हाँ, कोई बिना मांगे मदद देता है तो वो और बात है, लेकिन कभी भी किसी से हेल्प नहीं मांगनी चाहिए, ऐसा कवि का कहना है। अगला पार्ट है, तू न थकेगा कभी, तू न थमेगा कभी, तू न मुड़ेगा कभी, कर शपथ कर शपथ कर शपथ, अग्निपथ अग्निपथ अग्निपथ। अब जब इंसान कठिन रास्ते से चल रहा होता है तो उसे एक शपथ लेनी होगी, कसम खानी होगी कि वह कभी थकेगा नहीं, कभी थमेगा नहीं और कभी मुड़ेगा नहीं। यानी अगर कोई थक जाएगा और रुक जाएगा तो वहीं पर उसका सफ़र रुक जाता है। और उससे भी ख़राब बात यह हो जाती है कि अगर आदमी मुड़ जाता है, वापस चला जाता है, तो वापस जाने से क्या होगा कि उसका सफ़र हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा, वह कभी भी अपने लक्ष्य को नहीं पा सकेगा। मतलब आपके पास एक गोल है और आप उस पर मेहनत कर रहे हैं, तो कई बारी ऐसा मौका आता है, लगता है कि अब सक्सेस नहीं मिलेगी, लेकिन उसमें थकना नहीं है, रुकना नहीं है, चलते रहना। अगर आप रुक जाते हैं, मुड़ जाते हैं, तो फिर आप अपने गोल तक नहीं पहुंच पाएंगे। यह महान दृश्य है, चल रहा मनुष्य है, अश्रु स्वेद रक्त से लथपथ लथपथ लथपथ, अग्निपथ अग्निपथ अग्निपथ। अब कवि का कहना है कि जब कोई आदमी तमाम कठिनाइयों के बावजूद अपने रास्ते पर बढ़ता रहता है तो एक बड़ा ही महान दृश्य होता है। यहाँ पर महान का मतलब है कि वो प्रेरणादायक होता है। तो आपने कई कहानियाँ सुनी होगी कुछ लोगों की जो आज काफ़ी सक्सेसफुल हैं, सफलता के बिल्कुल चोटी पर हैं, लेकिन पास्ट में हो सकता है कि उनको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा होगा और वो उन सबसे निकलते हुए अपने मंजिल तक पहुंच गए। तो ऐसे लोगों की कहानी सुनकर के हमें बहुत प्रेरणा मिलती है। और अश्रु स्वेद रक्त से, अश्रु मतलब होता है आंसू, स्वेद मतलब पसीना, रक्त मतलब खून, मतलब ऐसे में आदमी आंसू, पसीना, खून से लथपथ रहता। तो ये एक्चुअल मीनिंग नहीं है, यहाँ पर लिटरल मीनिंग इसका लेना है कि अश्रु स्वेद रक्त से मतलब है कि आदमी बिल्कुल अपना हर कुछ उस काम में झोंक देता है, अपना सब चीज़ न्यौछावर कर देता है, पूरी लगन से वो मेहनत करता है, तभी आदमी सफलता के शिखर पर पहुंच सकता है। तो इस लेसन में इतना ही। Thank you.